बहुत से लोगों को plusbase के स्टोर बनाने में बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही है। सो मैं एक सीरीज़ पूरी इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ plusbase के लिए, जिसमें आपको ए टू जेड गाइड मिलेगा plusbase पे स्टोर सेटअप करने के लिए। सो, आप इस पूरी प्लेलिस्ट को डेली देख सकते हो एंड if means मैं पूरा रिकॉर्ड करता रहूँगा, छोटा छोटा पोर्शन में रहेगा वीडियोस हर एक टॉपिक के लिए। तो आप हर एक टॉपिक को देख के समझ सकते हो। एंड अगर आपको फ्यूचर में कभी कोई भी डाउट आता है अगेन स्टोर बनाने को लेकर, आप इस प्लेलिस्ट को, पूरी प्लेलिस्ट को देख सकते हो। सो, इस प्लेलिस्ट को मैं आज से शुरू कर रहा हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. आप plusbase में साइन अप कैसे करते हो? जस्ट आपको साइन अप करना है। Let's sign up करने में सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डालना पड़ेगा। कुछ भी आप, जो भी आपका ईमेल एड्रेस यूज़ हो वो डालना चाहिए। आपका ईमेल एड्रेस एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि लेट सपोज़ कि अगर वेरिफिकेशन के लिए कोई कोड वगैरह जाता है तो वो ईजी होता है। तो मैं अभी यहाँ पे से कोई रैंडम सा डाल देता हूँ जस्ट now के लिए। एंड शॉप नेम आप कुछ भी दे सकते हो। शॉप नेम बेसिकली कुछ भी दे सकते हो, मतलब इससे कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है, बट बेटर रहेगा कि जो आपका डोमेन नेम हो उसके नियर अबाउट रखो आप, या जो आपका डोमेन नेम लेना चाहोगे फ्यूचर में तो उसके अराउंड रख सकते हो। साइन अप करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे डिटेल्स होगा। तो आपको जैसे यहाँ पे से डिटेल्स में अपना नाम दे देना है, जो आपका एक्चुअल नेम है वो दे देना है, लास्ट नेम भी आपको फिल कर देना है। एंड जो स्टोर कंट्री, जो आपकी स्टोर कंट्री रहेगी, क्योंकि आप यूएस मार्केट के लिए सेल कर रहे हो और यूएस यूएसडी एक ग्लोबल करेंसी है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, हमेशा एक आपको यूनाइटेड स्टेट करेंसी रखनी है। मतलब आपको यहाँ पे जो स्टोर आप सेटअप करोगे वो यूनाइटेड स्टेट ही रखना है। तो मैं यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट रख दूंगा। अच्छा, इसका दूसरा ये फ़ायदा रहता है कि जो भी आपका स्टोर होगा उसके नीचे कोई भी अगर मतलब बाहर के लोग देखते हैं तो उनको यूनाइटेड स्टेट लगेगा। नहीं तो यूजली अगर आप इंडिया रखोगे तो आपका इंडिया आएगा और इंडियन करेंसी में आपको रहेगा आपका स्टोर, देन आपको उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा यूएसडी में। तो बेटर है कि आप इनिशियली यहाँ पे यूएसडी में ही रखो। उसके बाद यहाँ पे पर्सनल लोकेशन इंडिया, आपकी पर्सनल लोकेशन इंडिया है, ये दोनों ऑप्शनल है, आपको डालना नहीं है, बस मतलब ऑप्शनल है तो आप डाल सकते हो यहाँ पे Facebook profile. About the contact number, तो यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना है। यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना। कॉन्टैक्ट नंबर आपका हमेशा एक्चुअल वाला होना चाहिए ताकि उस पर कोड वगैरह आता है या कुछ भी आपको कस्टमर सपोर्ट या कुछ भी चाहिए तो हमारी टीम ईजिली कनेक्ट कर देगी आपके साथ। उसके बाद जस्ट आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टोर सेटअप करने में, लोड होने में थोड़ा टाइम लगता है, तो जस्ट ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद प्रोसेस। इस तरीके से यहाँ पे आपका एक plusbase का स्टोर ओपन हो जाएगा। तो इसके बाद सबसे जो पहला स्टेप रहेगा आपको क्या करना है, तो जो ये जो ये स्टेप था यहाँ पे कैसे आपको स्टोर ओपन करना है, उसके बाद आप यहाँ पे से अपना पहले फ़ोन नंबर वेरीफाई कर सकते हो, देन ईमेल अपना वेरीफाई कर सकते हैं। और जो भी हमने आपका वहाँ पे डोमेन नेम प्रोवाइड किया था वो यहाँ पे यूजली ये वाला डोमेन नेम रहता है। उसके बाद आप यहाँ पे से स्टेप बाय स्टेप भी जा सकते हो, find a product, connect domain, install tracking pixel, तो इसके अकॉर्डिंग भी जा सकते हो आप।
तो यहाँ पे लेट सपोज़ कि हम जो आप पहला काम करते हैं प्रोडक्ट ऐड करते हैं, कैसे हम प्रोडक्ट ऐड करेंगे, तो हम स्टेप बाय स्टेप एक संग जाते रहेंगे। तो प्रोडक्ट ऐड करने के आपके पास दो मेथड है। यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे से जब आपका नया स्टोर ओपन हो जाएगा उसके बाद जैसे आपको ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे कैटलॉग्स हैं, मतलब इनके खुद की कैटलॉग भी है और अगर आपको अली एक्सप्रेस से लेना है प्रोडक्ट तो उन उससे भी ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे पहले आपको एग्जांपल देता हूँ कि लेट सपोज़ कि आपने जो प्रोडक्ट फाइंड किया, जो भी आपका रिसर्च करके प्रोडक्ट फाइंड किया, आपको यहीं पे मिल गया, मतलब plusbase के संग ही मिल गया। तो आप यहाँ पे जस्ट कुछ नहीं करना, जस्ट आपको यहाँ पे से ऐड टू लिस्ट क्लिक करना है and import the product to the store करना है। उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से कुछ आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे से अगर आपका इसका टाइटल चेंज करना है वो कर सकते हो, अगर नहीं करना तो जस्ट ऐड टू स्टोर कर देना आप। आप यहाँ पे ये वाला भी कर सकते हो कि जब भी अगर plusbase को कोई मतलब पॉलिसीज़ वगैरह रहती है वो चेंज करनी पड़ती है, उसके अकॉर्डिंग आपके प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन भी चेंज कर देंगे वो लोग, तो आपको इन्फॉर्म कर देंगे या डायरेक्टली वो लोग कर सकते हैं। इसका सेव कर देना आप। तो सेव करने के बाद यहाँ पे आपकी ये स्टोर में इंपोर्ट हो जाएगा। तो आप व्यू ऑन स्टोर भी कर सकते हो, तो आपको ये प्रोडक्ट आपके स्टोर में दिखेगा। तो इस तरीके से आपको ये प्रोडक्ट दिखेगा यहाँ पे। तो मतलब बेसिकली ये प्रोडक्ट आपका इंपोर्ट हो गया। तो जो भी प्रोडक्ट आपका इंपोर्ट हो जाता है आप यहाँ पे ऑल प्रोडक्ट्स में जाके देख सकते हो। तो यहाँ पे ये वाला प्रोडक्ट हमने इंपोर्ट किया था। बाकी यहाँ पे ऑलरेडी इंपोर्टेड प्रोडक्ट रहते हैं कुछ आपके स्टोर में, तो आप उनको डिलीट भी कर सकते हो। सो, इस वीडियो में हम इतना ही बात करते हैं कैसे आप प्रोडक्ट इंपोर्ट करोगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अली एक्सप्रेस से प्रोडक्ट इंपोर्ट कर सकते हो।